Scoring Rubrics के बारे में इस सेशन में हम पढ़ेंगे और ये टॉपिक इसलिए बहुत अहमियत रखता है कि जब हमने Essay Type Items की कंस्ट्रक्शन का पढ़ा तो हमने कहा कि Essay Type Items के अंदर सबसे बड़े चैलेंजेस में से एक हमें ये भी है कि उसकी स्कोरिंग जो है ना वो रिलायबल नहीं होती, बड़ी सब्जेक्टिव सी स्कोरिंग होती है। अब ये लफ्ज़ बेशक देखने के आपको बड़ा मुश्किल सा नज़र आता है Scoring Rubrics, लेकिन असल में ये है क्या, बड़ी एक सिंपल सी चीज़ है कि जब भी कोई किसी Essay Type Item के जवाब को एवेल्युएट करेगा तो उसे किन चीज़ों को देख के नंबर देने चाहिए और किन चीज़ों को वैल्यू नहीं करना चाहिए। इस चीज़ का फ़ैसला हम अगर स्कोरिंग से पहले कर लेते हैं और उसको डॉक्यूमेंट की शक्ल दे देते हैं तो हम कहते हैं कि ये Scoring Rubrics हैं। और ये टेबुलर फॉर्म में क्योंकि बना होता है कॉलम्स में और रोज़ में, तो इसलिए ये रूब्रिक कहलाता है। Scoring Rubric को अगर हम कहें कि देखिए Essay Type Items में हमने कहा था कि इसकी स्कोरिंग टाइम कंज्यूमिंग है, सब्जेक्टिविटी बहुत ज़्यादा यानी रिलायबिलिटी नहीं होती इसके स्कोर्स के अंदर। और रिलायबिलिटी जब हम कहते हैं ना कि Essay Type Item की स्कोरिंग में रिलायबिलिटी नहीं होती, तो असल में हम दो तरह के मसाइल का ज़िक्र कर रहे होते हैं। एक मसला तो ये है कि मैं ही एवेल्यूएटर हूँ, मैंने ही टेस्ट स्कोर करना है और उसके सवाल नंबर वन मैं चेक करता हूँ। अब देखिए अगर मैं आज चेक करूँ और उसके ऊपर कोई नंबर अलॉट कर दूँ दस में से छः, अगर वही टेस्ट मुझे दो हफ्तों बाद दोबारा दे दिया जाए और मैं उसको चेक करूँ तो बहुत इम्कान है कि अब की दफ़ा मैं उसको छः की बजाय पाँच या सात नंबर दे दूँ या इससे भी ज़्यादा फ़र्क हो जाए। क्योंकि देखिए स्कोरिंग जो है ना, जब तक उसकी कोई गाइडलाइन मेरे पास नहीं है और मैंने ख़ुद अपने से जज करना है तो उस वक्त तक बहुत चांस है कि मैं एक वक्त चेक करने बैठा तो मैं जल्दी में था, मेरा मूड ख़राब था, या मैं उस वक्त किसी ऐसे इवेंट से होके आया हुआ था जहाँ से मेरी मेरे जहन में कुछ और तरह के ख़यालात थे, स्टूडेंट्स के बारे में नाराज़गी थी, तो मैं नंबर कुछ और दे दूँगा। यानी अब मेरे नंबर देने का इन्हिसार बच्चे के दिए गए जवाब से हट के कुछ और चीज़ों से मुतासिर हो रहा है, मेरे मूड से, मेरे वर्क लोड से, किसी भी और चीज़ से मुतासिर हो रहा है। तो टेस्ट की स्कोरिंग में इन चीज़ों को तो असरअंदाज नहीं होना चाहिए कि मेरे पास टाइम कम है तो इसलिए स्कोरिंग असरअंदाज हो जाए, यानी मैं इस वक्त ख़राब मूड में हूँ तो स्कोरिंग जो है वो इससे मुतासिर हो जाए, ये नहीं होना चाहिए। ये जितनी भी चीज़ें, स्कोर सिर्फ़ और सिर्फ बच्चे को उसके जवाब के मयार के हिसाब से मिलना चाहिए। इसके अलावा किसी भी और वजह से अगर स्कोरिंग मुतासिर होती है तो इसको हम कहते हैं कि ये एरर ऑफ मेजरमेंट है, ये हमारे बच्चे की एबिलिटी को नापने के प्रोसेस में गलती है।
क्योंकि उसके जवाब की क्वालिटी से हट के किसी वजह से उसका उसका स्कोर मुतासर हो गया। सो ये जो है ना कि मेरा अपना ही चेक किया हुआ पेपर जब दोबारा मेरे हाथ में आए चेक करने के लिए तो मेरे नंबर बदल जाएं, इसको कहते हैं हम कि ये इंटर इंट्रा रेटर रिलायबिलिटी है। यानी रेटर ने किसी और से कंपेयर नहीं होना, बल्कि उसने अपने आप से ही कंपेयर, अपनी की हुई स्कोरिंग अपनी की हुई स्कोरिंग से दोबारा नहीं मिलती। एक ये मसला हो गया। और दूसरा मसला ये हो सकता है कि हम पांच लोग पेपर चेक कर रहे थे, पेपर बहुत ज़्यादा थे, हमने आपस में तकसीम कर लिए, सब ने सवाल नंबर एक चेक करना शुरू कर दिया। अगर किसी स्टूडेंट का पेपर मेरे पास आया और उसके सवाल नंबर एक उसका जवाब तो वही है जो उसने दिया हुआ है, उस जवाब को मैं जो नंबर अलॉट करूं, जो नंबर उसको दूं, दूसरा मेरा कोलीग चेक करे तो वो वो वाले नंबर ना दे जो मैंने दिए थे। अब असूल तो ये है कि देखें, अगर उसका जवाब सेम है, एक ही जवाब है ना उस बच्चे ने जो दिया हुआ है, और उसको कोई भी चेक कर ले, उसके नंबर उतने ही आने चाहिए जितने वो डिज़र्व करता है, वो सेम होने चाहिए। वो यानी चेक करने वाले के बदल जाने से नंबर नहीं बदलने चाहिए, जवाब के बदलने से नंबर बदलने चाहिए। अब जब हम कहते हैं कि, लेकिन ये हम देखते हैं कि अगर एग्जामिनर बदल जाए तो आपको जो नंबर मिलते हैं वो भी बदलने के चांसेस होते हैं। आपका जवाब नहीं बदला, सिर्फ एग्जामिनर बदल गया और नंबर बदल गए। तो जब ये मसला स्कोरिंग में आता है तो इस ये भी एक तरह की ख़राबी है, यानी ये जो है ये इंटर स्कोरर रिलायबिलिटी इसको हम कहते हैं कि एक से ज़्यादा स्कोरर्स के दरमियान फ़र्क आना सिर्फ इस वजह से कि उनकी शख्सियतें एक दूसरे से फ़र्क हैं, चेक करने वालों की, उनका नॉलेज एक दूसरे से डिफरेंट है, उनकी तवक्कुआत एक दूसरे से स्टूडेंट को सामने रखते तवक्कुआत फ़र्क हैं। ये ये जो भी है ये भी स्कोरिंग का एक इशू है। इन दो इश्यूज़ की वजह से हम कहते हैं कि जो Essay Type Items हैं ना, इनके स्कोर्स की रिलायबिलिटी उतनी अच्छी नहीं होती जितनी कि ऑब्जेक्टिव टाइप आइटम्स में होती है। इन दोनों ख़राबियों को किसी हद तक दूर करने का एक तरीका Scoring Rubrics का बनाना है। Scoring Rubrics जो हैं बेसिकली क्या है, एक डिस्क्रिप्टिव शीट है जो ये बताती है कि सवाल को चेक करना है तो स्कोरिंग स्कीम क्या होगी, यानी आप किन बातों को देखेंगे तो नंबर देने हैं और किस चीज़ का कौन सा लेवल होगा तो कितने नंबर मिलेंगे। मतलब दस नंबर का सवाल है, उसके अंदर चार तरह की स्किल्स हमने देखनी है, तो मैं लिस्ट करूँगा कि ये चार बातें आपने चेक करनी है। इन चार में से ये बात अगर इस तरह लिखी होगी या इससे मिलती जुलती शक्ल में तो दो नंबर दे देना, इससे कम शक्ल में होगी तो एक दे देना, ये लिखा हुआ है तो ज़ीरो दे देना।
यानी वो मैं एक शीट पे डिफ़ाइन कर देता हूँ। इसके बाद भी जो सब्जेक्टिविटी है वो ख़त्म नहीं हो जाती, लेकिन बहुत हद तक मिनिमाइज़ की जा सकती है इस तरीके से उसको। सो, ये स्कोरिंग स्कीम कहलाती है और अमूमन ये वही शख्स स्कोरिंग स्कीम बना के देता है जो उस सवाल को बना रहा होता है। अगर टीचर्स क्वेश्चन बना रहे हैं तो वही टीचर जिसने वो सवाल बनाया वही उसकी स्कोरिंग स्कीम कह लें या उसको आप Scoring Rubrics कह लें, वो बना के देता है। और उसके अंदर ये तअय्युन होता है कि प्रोडक्ट्स या प्रोसेस जो है उसके कितने कितने नंबर होंगे, किसी भी काम के करने के कितने नंबर हैं और वो नंबर किस तरीके से दिए जाने हैं। Scoring Rubrics जो हैं इनके ज़रिए से हम ऑब्जेक्टिविटी को इंक्रीज़ करते हैं, यानी हम कोशिश ये करते हैं कि जो मेरी शख्सियत की वजह से जो स्कोरिंग में फ़र्क आना था वो ना आ जाए, मेरे बैकग्राउंड नॉलेज, मेरी अंडरस्टैंडिंग की वजह से, मेरी अपनी बायसेस की वजह से जो नंबरों में फ़र्क आना था वो ना आए। यानी स्टूडेंट को उसके लिखे हुए जवाब की वजह से स्कोर मिले और किसी वजह से उसके स्कोर में फ़र्क ना आए। अगर हम ये कर लेते हैं तो इससे हमारी रिलायबिलिटी जो है वो बढ़ जाती है स्कोरिंग की। ठीक है, इसके बारे में जो क्राइटेरिया आप इस्टेब्लिश करते हैं वो क्राइटेरिया लाजमी नहीं कि वही दुनिया का सबसे बेहतरीन क्राइटेरिया होगा स्कोरिंग का, ये नहीं हम क्लेम कर रहे। हम सिर्फ ये क्लेम करना चाहते हैं कि जो हमने क्राइटेरिया बनाया इसकी हमारे पास रीज़न है कि ये कहाँ से हमने ड्रॉ किया, किस बुनियाद पे बनाया, और तमाम स्टूडेंट का जो स्कोर हमने अलॉट किया वो इसी एक क्राइटेरियन पे। अगर किसी को जज करना है तो वो इस क्राइटेरिया को देख के जज कर सकता है कि स्टूडेंट को क्या आता है और क्या नहीं आता। लेकिन ये मैं कतन भी क्लेम नहीं कर रहा कि ये दुनिया का सबसे बेहतरीन और यही एक क्राइटेरिया हो सकता था इस सवाल को चेक करने के लिए। सो लिहाजा इसमें हम ऑब्जेक्टिविटी का क्लेम तो करते हैं, अपने स्कोरिंग क्राइटेरिया का एब्सोल्यूट होना जो है वो हम इसके ज़रिए से क्लेम नहीं करना चाहते, ना हो सकता है। अच्छा, इसी तरह ये Essay Type Item तो वह इसलिए बार बार हम जिक्र कर रहे हैं कि यही अमूमी तौर पे हम टेस्टों में यही तरीक़ाकार Essay Type Items का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन ये एक ही तरीक़ाकार नहीं है। मैंने सोचा कि आपके जहन में रहे कि ये जब हम Scoring Rubrics की बात करते हैं तो इसका ताल्लुक सिर्फ़ और सिर्फ जो रिटन आंसर होते हैं लंबे लंबे ऐसे टाइप के, उनसे इसका ताल्लुक नहीं होता। आप Rubrics जो है वो एक्टिविटीज़ को, स्टूडेंट की जो ग्रुप एक्टिविटीज़ हैं उनको असेस करने के लिए भी रूब्रिक बनाई जा सकती है। स्पोर्ट्स के सब्जेक्ट में जैसे गेम्स बच्चे खेलते हैं या लेबोरेटरी की एक्टिविटीज़ होती हैं तो उसमें तो वो कुछ लिख के नहीं देता ना, उसमें हम एक Scoring Rubric बनाते हैं और उसको ऑब्ज़र्व करके उस Scoring Rubric पे नंबर देते हैं। कोई रिटन आंसर चीज़ों का नहीं होता, परफॉर्मेंस बेस्ड होते हैं ये सारी चीज़ें। इसी तरह बच्चों को जो प्रोजेक्ट्स दिए जाते हैं क्लास में।
या उनकी प्रेजेंटेशंस ली जाती हैं किसी सब्जेक्ट के ऊपर, इन तमाम को स्कोर करने के लिए Scoring Rubric है। इन तमाम एक्टिविटीज़ में, यानी ग्रुप एक्टिविटीज़ हो गया, ओरल प्रेजेंटेशंस हो गई, रिटन आंसर हो गए लंबे लंबे, इनमें कॉमन बात क्या है? कॉमन बात है possibility of subjectivity of scoring. जिस भी एक्टिविटी में जो आप असेसमेंट के लिए इस्तेमाल करें उसमें सब्जेक्टिविटी ड्यू टू स्कोरर का चांस हो तो उसके लिए आपको चाहिए कि आप Scoring Rubrics का इस्तेमाल करें। इसके ज़रिए से उस सब्जेक्टिविटी को मिनिमाइज़ किया जा सकता है। Scoring Rubrics के बारे में जो है उसके दो बेनिफिट्स तो अपनी जगह पे हैं ही हैं, जो कि इवैल्यूएशन प्रोसेस में लाजमी है जिनका इंश्योर करना। They support the examination to the extent to which the specified criteria has been reached. साफ ज़ाहिर है जब मेरे पास रूब्रिक में लिस्ट बनी होगी कि मैं इस सवाल में इन इन चीज़ों को देख के नंबर दूंगा, तो मैं एंड पे ये भी बड़ी आसानी से स्पेसिफाई कर सकता हूँ कि कौन सा बच्चा कौन सी स्किल के किस लेवल पे खड़ा है। सो मैं उसका जो एक्सटेंट है, extent of achievement in given criteria of marking, वो बड़े आसानी से मुतय्यन कर सकता हूँ। और दूसरी बात देखिए कि मैं जो फीडबैक दूंगा बच्चे को, वो फीडबैक भी उसी स्किल्स या उसी चीज़ों के बारे में होगी जो Rubrics का हिस्सा थी। और मैं उसको जनरली ये नहीं कहूँगा कि भाई तुम्हारी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी है या बुरी है, मैं उसे कहूँगा कि तुम एक्सप्लेन करने में तो बहुत अच्छे हो, लेकिन प्रैक्टिकल एग्जांपल्स देने में तुम्हें अभी मेहनत की ज़रूरत है। क्योंकि जब मैंने Scoring Rubric बनाया तो मैंने तमाम सिफ़ात जो चेक करना चाह रहा था, स्किल्स जो देखना चाह रहा था, वो लिस्ट कर ली ना। तो अब जब मैंने उनके लिहाज से स्कोर किया तो फीडबैक भी उन्हीं स्किल्स के लिहाज से दूंगा। सो मेरी जो फीडबैक है वो स्पेसिफिक होगी और बच्चे की लर्निंग के एक ख़ास हिस्से को टारगेट करेगी जिसमें उसे इम्प्रूवमेंट चाहिए, ना कि एक जेनेरिक सा फ़िक्रा मैं दे दूं। जब मेरे पास रूब्रिक नहीं होती तो मैं बिल्कुल जेनेरिक से कमेंट्स दे सकता हूं। सो Scoring Rubrics के ज़रिए से अगर आप इसका इस्तेमाल करें स्कोरिंग में, तो स्टूडेंट फीडबैक की जो क्वालिटी, यानी आपकी तरफ से जो स्टूडेंट को फीडबैक जाना है, उसकी क्वालिटी भी काफ़ी हद तक बेहतर की जा सकती है।